हेलो फ्रेंड्स, पिछले क्लास में हमने दूरी और विस्थापन को बेहतर ढंग से पढ़ा। आज इस वीडियो लेक्चर्स में हम दूरी और विस्थापन को ज्ञात करेंगे, जो हम किस प्रकार दूरी और विस्थापन को ज्ञात कर सकते हैं और आगे हम दूरी और विस्थापन में अंतर भी पढ़ेंगे। तो हमारा दूरी और विस्थापन को निकालने के लिए एक ट्रिक है। सबसे पहले हम ट्रिक की बात करें, वो है दूरी निकालने के लिए। तो हम सबसे पहले दूरी निकालने के लिए ट्रिक यह है कि दूरी निकालने के लिए हमें वस्तु के साथ साथ चलना होगा। तो दूरी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वस्तु के साथ साथ चलेंगे, मतलब जहाँ वस्तु जाएगी उसके साथ साथ हम चलेंगे तो हमारा दूरी निकल जाएगा। और विस्थापन के लिए हमें वस्तु की पहली स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ना होगा। तो विस्थापन के लिए क्या करेंगे, वस्तु की पहली स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ेंगे तो हमारा विस्थापन निकल जाएगा। चाहे वस्तु इधर से इधर जाए या यहाँ से चल के यहाँ आए या यहाँ से चल के यहाँ आए, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। डायरेक्ट हम वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ेंगे और हमारा विस्थापन निकल जाएगा। तो हम यात्रा प्रारंभ करते हैं। तो पहली यात्रा हमारा स्टार्ट होता है ओ से ए के बीच में। तो पहली यात्रा है हमारा ओ से ए के बीच में। जब हम ओ से ए के बीच में यात्रा प्रारंभ करते हैं तो उस वक्त हमारा दूरी कितना हो जाता है, एक होता है। उस वक्त हमारा दूरी एक। अगर विस्थापन की बात करें तो विस्थापन के लिए ट्रिक क्या है, वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ना होगा। तो वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ते हैं तो विस्थापन भी कितना आता है, एक आता है। फिर दूसरी यात्रा है ओ से ए और ए से बी। तो यहाँ और यहाँ के बीच की दूरी कितनी है, एक, और यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी कितनी है, एक। तो कुल कितने हो गए, दो हो गए। तो एक और एक मिला के दो। अब विस्थापन की बात करें तो वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को पकड़ते हैं तो हमारा विस्थापन भी कितना आता है, दो आता है। तीसरी यात्रा है ओ से ए, ए से बी, बी से सी, यानी कि ओ से ए, ए से बी और बी से सी। तो ओ से ए के बीच की दूरी एक, ए से बी के बीच की दूरी एक और बी से सी के बीच की दूरी एक, तो हमारा कुल दूरी हो जाता है तीन। और विस्थापन के लिए क्या करना पड़ेगा, वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच हमको डायरेक्ट जाना पड़ेगा, तो विस्थापन भी हमारा कुल कितना हो जाता है, तीन। अब यहाँ से एक कहानी में ट्विस्ट आ जाता है। वो ट्विस्ट है, जब हम गति करते हैं ओ से ए और ओ से बी, बी से सी, सी से फिर बी, तो यानी कि कहने का मतलब ओ से ए तक के बीच की दूरी एक, यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी फिर एक, बी से सी तक के बीच की दूरी एक और सी से बी तक के बीच की दूरी एक, तो दूरी हमारा कुल हो जाता है चार। यदि हम विस्थापन की बात करें तो वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और डायरेक्ट अंतिम स्थिति को पकड़ेंगे तो हमारा विस्थापन निकल जाएगा। तो हमको विस्थापन के लिए ओ से ए तक की डायरेक्ट दूरी पकड़नी पड़ेगी। तो ओ से सॉरी ओ से बी तक के बीच की दूरी कितनी है, यहाँ से यहाँ एक और यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी एक, ओ से ए एक और बी से सी। तो यहाँ पे हमारा कुल कितना विस्थापन होना चाहिए, कुल विस्थापन दो होना चाहिए। यहाँ पे गलती से तीन लिखा गया, तो यहाँ पे कुल विस्थापन कितनी होनी चाहिए, दो होनी चाहिए।
चौथी जो हमारा है वो है ओ से ए, ए से बी, बी से ए और ए से ओ। ओ से ए, ए से बी, बी से ए और ए से फिर ओ। तो इस वक्त हमारा दूरी कितना हो जाता है, कुल चार दूरी हो जाते हैं। तो दूरी हम टोटल लिखेंगे चार। अब विस्थापन के लिए क्या करेंगे, वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को डायरेक्ट पकड़ेंगे। तो ओ से ओ तक को डायरेक्ट पकड़ते हैं तो उस वक्त हमारा दूरी कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। इसी प्रकार आप आगे ज्ञात कर सकते हो। ये थी दूरी और विस्थापन निकालने के ट्रिक। अब हम पढ़ेंगे दूरी और विस्थापन में अंतर।
दूरी और विस्थापन में
अंतर। तो दूरी और विस्थापन में मुख्य अंतर निम्नलिखित है। तो हम दूरी की बात करें तो दूरी सदैव धनात्मक होती है। आप मान निकाले थे पिछले बार में, तो आपने एक चार्ट में देखा था कि दूरी का जो भी वैल्यू आता है वो धनात्मक होता है, किंतु विस्थापन का मान धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य तीनों होता है। दूरी जो है, दूसरा जो अंतर है, दूरी विस्थापन से सदैव बड़ी होती है या उसके बराबर होती है। दूरी जो है विस्थापन से कभी छोटी नहीं होती है। और विस्थापन की बात करें तो दूरी से छोटी और बराबर होती है, उससे बड़ी नहीं होती है। यह एक अदिश राशि होता है, यह एक सदिश राशि होता है। अदिश इसलिए होता है क्योंकि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने के लिए कई सारे रास्ता होता है, कोई अंत नहीं होता है, इसलिए ये कौन सी राशि होती है, अदिश राशि। आइए अब विस्थापन की बात करें तो विस्थापन एक सदिश राशि होता है होता है। यह वास्तविक पथ की कुल लंबाई है, यह वास्तविक पथ की लघुत्तम पथ की लंबाई है। अगर यदि इनकी एसआई यूनिट की बात करें तो दोनों का एसआई यूनिट मीटर होता है, इसका भी एसआई यूनिट मीटर होता है। अगर सीजीएस मात्रक की बात करें तो वो सेंटीमीटर होता है। सीजीएस मैं लिख दे, सीजीएस की बात करें तो सीजीएस भी एक यूनिट है, सीजीएस, इसका भी एसआई यूनिट सेंटीमीटर होता है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।